Welcome to the Tar Education friends. Tar Education के Daily Current Affairs क्लास में मैं प्रकाश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है 27 जुलाई 2021। देखेंगे अब तक के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। साथ में देखेंगे ज़्यादा से ज़्यादा Extra Facts जो आपको औरों से आगे रखेगा। इस क्लास का PDF आप tar education के वेबसाइट और साथ ही इन सभी प्लेटफॉर्म से जुड़कर डाउनलोड कर सकते हैं। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। प्रश्न Hindi English दोनों में है। आपसे आग्रह है कि क्लास पूरा अटेंड करें, अंत तक देखें, तभी आपको इस क्लास का महत्व पता चलेगा। यदि क्लास परीक्षा उपयोगी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके tar education का सहयोग करें। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए, और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों ये मैं बताना चाहता हूँ, क्लास मैं एक बार रिकॉर्ड कर चुका था। आज का ये जो क्लास मैं करा रहा हूँ एक बार रिकॉर्ड कर दिया था, और उसको जब मैं मिक्सिंग कर रहा था उसमें साउंड रुक रुक कर कहीं कहीं बिल्कुल साउंड ही नहीं आ रहा था, तो वो मेहनत मेरा बर्बाद हो गया। दोबारा से इस क्लास को मुझे फिर से अभी रिकॉर्ड करना पड़ रहा है। तो पता नहीं कभी कभी टेक्निकल फॉल्ट्स हो जाते हैं जो अपने बस में नहीं है, सिस्टम में हो सकता है स्लो हुआ हो, उसके कारण वैसा हुआ था। खैर कोई नहीं, दोबारा मेहनत करना पड़ा और थोड़ा आप लोग को लेट भी हो गया क्लास पहुंचाने में। चलिए तो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, on which day Kargil Vijay Diwas was celebrated recently? हाल ही में किस दिन कारगिल विजय दिवस मनाया गया? तो ये 26 जुलाई को मनाया गया। देखते हैं इसके बारे में। 1999 के कारगिल युद्ध में भारतीय सेना द्वारा पाकिस्तान पर जीत का जश्न मनाने के लिए प्रत्येक वर्ष 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है। कारगिल विजय दिवस का यह 22वां सालगिरह है। और कारगिल उस जो युद्ध हुआ था, भारतीय सेना ने उस युद्ध में एक ऑपरेशन चलाया था, उसका नाम था ऑपरेशन विजय। ये पूछा जाता है ऐसे। वर्तमान में केंद्रीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह हैं। चलिए कुछ देखते हैं ये facts. Chief of defence staff कौन है अभी? जनरल बिपिन रावत हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अभी कौन है? जनरल मनोज मुकुंद नरवणे हैं। और air force chief, chief of air force कौन है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया, जिसे शॉर्ट में आर के एस भदौरिया के रूप में भी आपको मिल सकता है। चीफ ऑफ नेवल स्टाफ कौन है अभी? एडमिरल करमबीर सिंह। चलिए बाकी ऑप्शन देखते हैं। 24 जुलाई को क्या मनाया गया? 24 जुलाई को अभी हाल ही में आयकर दिवस मनाया गया है। <clears throat> सॉरी, आइए इसके बारे में विशेष देखते हैं। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड द्वारा 24 जुलाई 2021 को एक सौ इकसठवां आयकर दिवस अभी मनाया गया है, वही 24 जुलाई को। आयकर से संबंधित है ये केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड, उसी के बारे में है। देखिए फुल फॉर्म है central board of direct taxes CBDT का। स्थापना 1944 में।
स्थापना 1944 में, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है, चेयरमैन जगन्नाथ विद्याधर मोहपात्रा हैं। साथ ही ये सीबीआईसी भी देख लेते हैं, ये होता है डायरेक्ट टैक्सेज अर्थात प्रत्यक्ष कर, और ये होता है इनडायरेक्ट टैक्सेज अप्रत्यक्ष कर। CBIC central board of indirect taxes and customs, CBIC का फुल फॉर्म है। स्थापना 1 जनवरी 1964 को, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है, चेयरमैन प्रणब कुमार दास हैं। चलिए अगला ऑप्शन, 23 जुलाई को क्या मनाया गया? 23 जुलाई को राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाया गया है। इसके बारे में भी थोड़ी सी देख लेते हैं हम लोग जानकारी एक्स्ट्रा। राष्ट्रीय प्रसारण दिवस 23 जुलाई 1927 में इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी के द्वारा मुंबई स्टेशन से देश में पहली बार प्रसारित की गई थी रेडियो प्रसारण। इसी उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय प्रसारण दिवस 23 जुलाई को मनाया जाता है। उसी स्टेशन, स्टेशन को 1936 में सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम में शामिल कर दिया गया और ऑल इंडिया रेडियो का नाम दिया गया, जिसे फिर बाद में 1956 में आकाशवाणी के नाम से भी जाना जाने लगा। और इस आकाशवाणी का जो है लगभग देश का पूरी आबादी या यूँ कहें निन्यानवे प्रतिशत से भी अधिक क्षेत्र भारत का आकाशवाणी कैप्चर करता है, लगभग पूरी ही करता है और अपनी सेवाएं प्रदान करता है, क्योंकि रेडियो सबसे सस्ता और आसान माध्यम है कम्युनिकेशन का सरकार और न्यूज मीडिया से। चलिए, तो ऑल इंडिया रेडियो AIR का फुल फॉर्म है। स्थापना 1936 में, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है। Director general N Venudhar Reddy हैं, जो कि हाल ही में नए बनाए गए हैं, तो ये ध्यान देंगे। चलिए, और 22 जुलाई को क्या मनाया गया? 22 जुलाई को हाल ही में विश्व मस्तिष्क दिवस मनाया गया है, अर्थात वर्ल्ड ब्रेन डे। इसका थीम रहा था, देखिए, स्टॉप मल्टीपल स्क्लेरोसिस। 22 जुलाई विश्व मस्तिष्क दिवस या विश्व वर्ल्ड ब्रेन डे। चलिए, तो इस प्रश्न से देखिए आपको इतने सारे फैक्ट्स मिले, इतने ऑप्शंस मिले, ऑप्शन में भी ऐसे ऐसे इतने सारे फैक्ट्स मिले। तो उम्मीद करता हूँ ये क्लास आप लोग को, इस तरह का क्लास आप लोग को पसंद आ रही होगी। यदि हाँ तो वीडियो को लाइक, शेयर और अपना बहुमूल्य कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के विश्व प्रसिद्ध मंदिर को यूनेस्को का विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है? ये तेलंगाना का, तेलंगाना का एक मंदिर है काकतिया रुद्रेश्वर मंदिर, जिसे रामप्पा मंदिर के नाम से भी जानते हैं। इसी को यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। अब इसी के साथ ही भारत में कुल उनचालीस विश्व धरोहर स्थल यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में सूचीबद्ध हो चुके हैं। ये सब करता है यूनेस्को, वही इसको चुनता है। और फिर तो यूनेस्को के बारे में United Nation Educational Scientific and Cultural Organization UNESCO का फुल फॉर्म है। स्थापना 16 नवंबर 1945 को, और इसका पहला फर्स्ट सेशन जो बैठक हुआ था फोर्थ ऑफ नवंबर 1946 में। ये दोनों आप लोग याद रखेंगे, इसलिए मैं दिया भी हूँ। एग्जाम्स में स्थापना के रूप में कभी इसको देता है, कभी इसको देता है, अलग अलग एग्जाम्स में, तो दोनों ध्यान में रहेगा। तो आप दोनों में से कोई रहे आप इसी को आंसर टिक करेंगे। हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है, डायरेक्टर जनरल अदुरे अजुले हैं। चलिए बाकी ऑप्शन देखते हैं। आंध्र प्रदेश क्यों न्यूज में रहा है?
तो हाल ही में आंध्र प्रदेश के तीन स्मारकों को आदर्श स्मारक के रूप में चुना गया है। वो कौन कौन तीन स्मारक है, आइए देखते हैं। तीन स्मारक को आदर्श स्मारक के रूप में चुना गया है। पहला है जिला गुंटूर में नागार्जुन कोंडा स्मारक और सालीहुंडम जिला श्रीकाकुलम में बौद्ध अवशेष और तीसरा जिला अनंतपुरम के लेपाक्षी में वीरभद्र मंदिर। इन तीनों को आदर्श स्मारक के रूप में चुना गया है। आदर्श स्मारक के रूप में चुनने का मतलब हुआ कि वहाँ कई ऐसे विशेष सुविधाएं जैसे wifi, cafeteria, interpretation centre, braille signage, रोशनी आदि जैसे अन्य कई सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। तो ये रहा इसके बारे में। पश्चिम बंगाल क्यों न्यूज में रहा है? तो पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री पर वहाँ के उच्च न्यायालय, कलकत्ता उच्च न्यायालय द्वारा हाल ही में पाँच लाख का जुर्माना लगाया गया है, इसलिए न्यूज में रहे हैं। और क्यों लगाया गया? तो न्यायालय पर अविश्वास का माहौल फैलाने और वहाँ पे जो अभी हाल ही में विधानसभा चुनाव हुआ है उस चुनाव के दौरान उच्च न्यायालय और भाजपा के बीच साठगांठ के आरोप लगाने के कारण ये उन पर जुर्माना लगाया गया है। मुख्यमंत्री होते हुए इतनी बड़ी राशि का जुर्माना सीधे कोर्ट के द्वारा लगाया गया है, तो समझ सकते हैं क्या खामियां हैं उनमें। चलिए जम्मू कश्मीर ये न्यूज में रहा है कि यहाँ पर आइए इसके बारे में देखते हैं। एक प्रथा है दास प्रथा, सॉरी दरबार मूव प्रथा। जम्मू कश्मीर में एक दास, सॉरी दास बार बार बोल रहा हूँ, दरबार मूव प्रथा ये एक प्रथा था वहाँ, जिसमें होता क्या था, गर्मी और सर्दी के मौसम में वहाँ कार्यालय को एक्सचेंज किया जाता है, यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ लाया जाता था। तो इसी को दरबार मूव प्रथा कहा जाता है। अब इस प्रथा को उपराज्यपाल जम्मू कश्मीर के मनोज सिन्हा ने बंद कर दिया है। अब ये प्रथा हमेशा के लिए बंद हो गया और ये एक सौ उनचास वर्ष पुराना, वर्ष नहीं होगा यहाँ वर्ष होगा, ये माइक्रोसॉफ्ट एम एस वर्ड में ये पता नहीं टाइप सही करके लाया जाता है, यहाँ पेस्ट करने पर कुछ ऐसा हो जाता है। एक सौ उनचास वर्ष पुराना ये प्रथा था, अब बंद कर दिया गया। कहाँ का है? जम्मू कश्मीर का। चलिए तो ये दूसरे प्रश्न में इतने फैक्ट्स मिले। अगला है टोक्यो ओलंपिक 2020 में सबसे पहला स्वर्ण पदक किस खिलाड़ी ने जीता है? प्रश्न ये पूछ रहा है कि ये जो टोक्यो ओलंपिक 2020 जो कि 23 से 8 अगस्त के बीच जापान के टोक्यो में जारी है, हो रहा है अभी, तो इसमें इस खेल के शुरू होने पर सबसे पहला इस वर्ष स्वर्ण पदक किसने जीता है, यही प्रश्न है इसमें। तो यांग कियान ने जीता है और ये चाइना से निशानेबाज हैं। तो यही था यांग कियान, इन्होंने जीता है। आईओसी ओलंपिक का आयोजन कराता है, अर्थात इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, स्थापना ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून 1894 में, हेडक्वार्टर लॉजेन स्विट्जरलैंड में है, प्रेसिडेंट थॉमस बाक हैं। बाकी ऑप्शन देखते हैं। मीराबाई चानू, ये ये भी इसी प्रश्न से तरह ही ये इनका भी अभी रिकॉर्ड बना है। देखिए मीराबाई चानू हाल ही में, ये यहाँ लिखित में ही देखते हैं, ये जो ओलंपिक हो रहा है टोक्यो ओलंपिक वही वाला जो हो रहा है, इसमें भारत के तरफ से इस वर्ष सबसे पहला पदक किसने जीता है, यही प्रश्न है। तो ये जीता है मीराबाई चानू ने, रजत पदक जीता है और ये भारोत्तोलन में इन्होंने रजत पदक जीता है। तो यही है भारत की तरफ से पहला पदक इस वर्ष इस साल का ओलंपिक में मीराबाई चानू ने लाया है। और एक और न्यूज कल मैं देख रहा था, इनको आ, इनका राज्य सरकार ने क्या किया है कि इनको एडिशनल एस एस डी एम बना दिया है, पोस्ट पर का भी ऑफर कर दिया है। देखिए ओलंपिक में मेडल जीतना कितना बड़ा बात है, इनको क्या से क्या लाभ मिलेंगे राज्य सरकार, भारत सरकार की तरफ से। आइए, और मीराबाई चानू, मीराबाई चानू हो गया। पवन सिंह ये टोक्यो ओलंपिक में ही शूटिंग के लिए ज्यूरी सदस्य जो बनता है उसमें पहले भारतीय सदस्य ये बन गए हैं, पहले भारतीय बन गए हैं उस ज्यूरी सदस्य में आने वाले, तो पवन सिंह इसलिए न्यूज में है। सिरिसा बंदला ये भारत की दूसरी ऐसा महिला बनेंगी जो अंतरिक्ष में जाएंगी। पहली महिला कौन थी भारत से? कल्पना चावला थी। अब ये सिरिसा बंदला बन रही हैं जो जाएंगी। चलिए अगला है, विश्व का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर फार्म कहाँ बनाने का घोषणा हुआ है? इंडोनेशिया में। इससे पहले सिंगापुर में ये था, देखिए यहाँ लिखा है मैंने, विश्व का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर फार्म सिंगापुर में था, अब ये इंडोनेशिया में बन रहा है। सिंगापुर के सनशिप ग्रुप और Batam Indonesia free zone authority के संयुक्त प्रयास से यह अब दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर फार्म इंडोनेशिया में बनाया जा रहा है। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है, करेंसी इंडिया रुपया है, इंडोनेशियन रुपया है, प्रेसिडेंट जोको विडोडो हैं। बाकी ऑप्शन देखिए, डेनमार्क क्यों न्यूज में रहा है? तो यहाँ पे विश्व का सबसे बड़ा बालू का किला या रेत महल कहिए या English में सैंड कैसल कहिए, ये डेनमार्क में ही बना है। चलिए, बोत्सवाना क्यों न्यूज में रहा है? तो दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा प्राप्त हुआ है बोत्सवाना में। तो पहला कहाँ मिला था या कहाँ है, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। जिनको मालूम हो वो डायरेक्ट बताएं, जिनको नहीं मालूम है वो इसे सर्च करें। क्योंकि देखिए दोस्तों, कोई भी प्रश्न अगर या क्वेश्चन ये किया जाता है क्लास में, तो अगर आपको मालूम है तो उसको लिख कर यहाँ चर्चा कर दीजिएगा, या नहीं मालूम है तो उसको जब सर्च कीजिएगा बुक्स में, गूगल पर, जहाँ भी सर्च कीजिएगा तो और उसका जवाब जब आप हासिल कर लेंगे तो वो प्रश्न, वो जवाब आपको आजीवन याद रहेगा। ऐसा इसे करने से होता है। किसी के साथ कुछ चर्चा कीजिए, या जब नहीं मालूम है कोई पूछ रहा है तो उसको सर्च करके तब उसको बताइए, तो वैसे जो आपको जानकारियाँ हासिल होती हैं वो कभी नहीं भूल पाते हैं आप। तो ज़रूर ऐसा करें, जब भी कोई क्वेश्चन कमेंट्स में क्लास के दौरान पूछा जाए या कोई पूछे तो उसको सर्च करके ज़रूर चर्चा करें, वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो बताएंगे। तो ये तो हो गया बोत्सवाना, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा प्राप्त हुआ है यहाँ। पहला कहाँ है यही आपको बताना है। चलिए उम्मीद करता हूँ बताएंगे आप लोग। फिलीपींस क्यों न्यूज में है? तो यहाँ पे गोल्डन राइस का व्यावसायिक उत्पादन को मंजूरी देने वाला विश्व का ये पहला देश बन गया है फिलीपींस, गोल्डन राइस का। चलिए बाकी ऑप्शन हो गया, अगला देखते हैं। और इसके बारे में और बढ़िया से मैंने कल के क्लास में, पिछले क्लास में बता चुका है, इसीलिए मैं बोलता हूँ जो लोग भी हैं क्लास को डेली अटेंड जरूर करें कि जिससे कि आपको कुछ भी मिस ना करें। और PDF तो आपको मिलेगा, लेकिन PDF में जो दिख रहा है वही मिलेगा, लेकिन अलग से जो मैं बता रहा हूँ ये ये फैक्ट्स के अलावा ये ऑप्शन में भी कितने फैक्ट्स मैं बोल के बता रहा हूँ, तो वो चीज़ तो आपको PDF में नहीं मिलेगी। तो आप डेली क्लास जरूर अटेंड करें अगर आप सीरियसली एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने दृष्टि संबंधित समस्याओं को दूर करने के लिए कौन सी पहल की शुरुआत किया है? तो विजन फॉर एवरीवन। इसके तहत एक दशमलव एक अरब वैसे लोग जो दृष्टि संबंधित समस्याओं से ग्रसित हैं उनका इलाज और सेवा प्रदान किया जाएगा।
यूनाइटेड नेशंस का स्थापना twenty fourth of October 1945, headquarter New York है और सेक्रेटरी जनरल महासचिव एंटोनियो गुटेरस हैं और इनका कार्यकाल हाल ही में बढ़ाया गया है। तो ये आप लोग ध्यान देंगे, इसको न्यू अपॉइंटमेंट के रूप में समझेंगे, इनको पूछा जा सकता है। और इधर कई एग्जाम्स में एनटीपीसी में तो कई बार ये पूछा जा चुका है, SSC में भी, बैंक में पूछा ही जाता है। आगे चलिए, स्माइल क्या है? स्माइल जो है सरकार द्वारा, भारत सरकार द्वारा हाल ही में भिखारियों के लिए एक योजना लॉन्च किया गया है, उसी का नाम है स्माइल। इसमें क्या होगा, आइए यहाँ लिखित में देखते हैं हम लोग। पांचवा प्रश्न है स्माइल। देखिए, इसके द्वारा अनेक कल्याणकारी उपायों जैसे पुनर्वास, कौशल विकास, चिकित्सा सुविधा, शिक्षा, आर्थिक सहायता आदि प्रदान कराए जाएंगे। और ये सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा ये योजना लाया गया है। तो कौन है अभी सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार। चलिए अगला है कवच। कवच क्या है? तो एनएसई, देखिए यहाँ पे है, एनएसई फाउंडेशन ने आकांक्षी जिलों में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण की जागरूकता फैलाने के लिए पहल की शुरुआत किया है, उसी का नाम है कवच। ये क्या है? विक्ट्री पंच क्या है? तो ये अभी जो टोक्यो ओलंपिक हो रहा है तो उसमें भारतीय खिलाड़ियों को प्रोत्साहन के लिए एक अभियान का शुरुआत किया गया है, उसी का नाम है विक्ट्री पंच। और इसे शुरू किया है केंद्रीय युवा एवं खेल मंत्री कौन है? अनुराग सिंह ठाकुर ने। चलिए अगला है, हाल ही में किस राज्य में ग्रेटर सोहरा वाटर सप्लाई योजना का शुरुआत किया गया है? तो ये किया गया है मेघालय में और ये केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, एक और मंत्रालय जो भारत का नया मंत्रालय अभी बना है, क्या नाम है उसका? सहकारिता मंत्रालय, उसका भी सबसे पहला मंत्री इन्हीं को बनाया गया है। और यह योजना भारत, ये जो योजना है ग्रेटर सोहरा वाटर सप्लाई योजना, भारत सरकार जो पहले से जल जीवन मिशन चला रही है उसी का ये समझिए तो दूसरा रूप है। मेघालय में हुआ है। मेघालय का राजधानी शिलोंग है, है इसका मुख्यमंत्री कॉनराड के संगमा है, गवर्नर सत्यपाल मलिक हैं। चलिए बाकी ऑप्शन देखते हैं। हरियाणा क्यों न्यूज में रहा है? हरियाणा में हरियाणा सरकार ने संस्कृत विद्वानों के लिए निःशुल्क बस सेवा प्रदान करने का घोषणा किया है हरियाणा सरकार ने। उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश सरकार राज्य के सभी ग्राम पंचायतों को पंचायत सचिवालय स्थापित करने का फैसला किया है, ये उत्तर प्रदेश सरकार से। और उत्तर प्रदेश में कुल 58,189 ग्राम पंचायत, Hindi में अंठावन हज़ार एक सौ नवासी ग्राम पंचायतें उत्तर प्रदेश में अभी हैं। और सभी ग्राम पंचायतों में पंचायत सचिवालय स्थापित करने का घोषणा उत्तर प्रदेश सरकार ने किया है। इससे क्या होगा? तो ग्रामीण लोकतंत्र को मजबूती मिलेगी और ग्रामीण युवाओं को रोजगार भी प्राप्त होगा। आंध्र प्रदेश सरकार कृषि संबंधित जागरूकता फैलाने के लिए किसानों में रायतू भरोसा चैतन्य यात्रा का आयोजन आंध्र प्रदेश सरकार ने किया था। अगला है, हाल ही में किसे दिव्यांग sportsman of the year two thousand नाइनटीन के लिए चुना गया है? ये चुना गया है प्रमोद भगत को। ये प्रमोद भगत विश्व के नंबर एक दिव्यांग, या दिव्यांग समझिएगा, नंबर एक ऐसे नहीं, दिव्यांग कैटेगरी में नंबर एक बैडमिंटन खिलाड़ी हैं प्रमोद भगत। इन्हीं को दिव्यांग sportsman of the year 2019 के लिए चुना गया है। प्रमोद भगत नाम है इनका। चलिए बाकी ऑप्शन देखते हैं। बाला देवी ये क्यों न्यूज में रही हैं? तो इनको हाल ही में, आइए यहाँ पे देख लेते हैं बाला देवी के बारे में, सातवां प्रश्न है। देखिए बाला देवी को ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के फुटबॉलर ऑफ द ईयर 2020-21 के लिए चुना गया है बाला देवी को। और इसी में पुरुष वर्ग की बात करें तो फुटबॉलर ऑफ द ईयर 2020-21 के लिए संदेश झिंगन को चुना गया है। उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आई होंगी। चलिए तो बाला देवी हो गए। रूबीना फ्रांसिस, इनको हाल ही में पैरा स्पोर्ट कप में स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ है रूबीना फ्रांसिस को। और पैरा स्पोर्ट कप निशानेबाज से संबंधित होता है, निशानेबाजी से। समीर बनर्जी, इनको विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट का बॉयज सिंगल्स का खिताब इनको हम हाल ही में हासिल हुआ है। देखिए यहाँ पे विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट का बॉयज सिंगल्स का खिताब समीर बनर्जी को मिला है और ये भारतीय मूल के अमेरिकी टेनिस खिलाड़ी हैं। और विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट का इस बार जो है एक सौ चौंतीसवां संस्करण था, जिसका आयोजन यूनाइटेड किंगडम के लंदन में विंबलडन में किया गया है और विंबलडन टेनिस ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है। चलिए सभी हो गया। अगला है, हाल ही में किसने विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप 2021 में स्वर्ण पदक जीता है? प्रिया मलिक ने। विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप 2021 का आयोजन हंगरी के बुडापेस्ट में किया गया है और इसमें स्वर्ण पदक प्रिया मलिक को प्राप्त हुआ है। चलिए तो बाकी ऑप्शन देखते हैं। शिवा बनर्जी, शिवा बनर्जी को हाल ही में मोहन बगान रत्न से सम्मानित करने का घोषणा हुआ है और मोहन बगान रत्न फुटबॉल से संबंधित होता है। पायल कपड़िया, इनको हाल ही में जो कांस फिल्म फेस्टिवल, यहाँ देखिए कांस फिल्म फेस्टिवल 2021 का आयोजन हुआ था, उसमें ये भारतीय निर्देशक हैं पायल कपाड़िया, इनको ऑयल डी ओर या गोल्डन आई कहेंगे, ये पुरस्कार प्राप्त हुआ है। चलिए पी साईनाथ, ये तो हो गया। पी साईनाथ क्यों न्यूज में है? पी साईनाथ को पी साईनाथ को फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार से सम्मानित हाल ही में किया गया है और फुकुओका जापान का एक शहर का नाम है और फुकुओका पुरस्कार यही पी साईनाथ को प्रदान किया गया है। चलिए अगला है, हाल ही में किसे Abu Dhabi chamber of commerce and industry का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो एम ए यूसुफ अली को। देखिए यहाँ पे ए डी सी सी आई अर्थात Abu Dhabi chamber of commerce and industry, C C I हम लोग के भारत के यहाँ भी है ही, उसी में ये ए डी लगा है तो अबू धाबी करके है। देखिए अबू धाबी की सभी व्यवसाय, सरकार और व्यापार क्षेत्र के बीच एक सेतु का काम करता है ये A D C C I. Abu Dhabi के बारे में बात हुआ है अर्थात संयुक्त अरब अमीरात के बारे में। राजधानी अबू धाबी है, करेंसी यूएई दिरहम है और अभी वहाँ पे राजा क्राउन प्रिंस कौन है? शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान। चलिए बाकी ऑप्शन देखते हैं। मुख्तार अब्बास नकवी, इनको हाल ही में राज्यसभा के, देखिए यहाँ पे राज्यसभा के सदन के उपनेता, ध्यान देंगे यहाँ मैं बात कर रहा हूँ उपनेता का, सदन राज्यसभा के सदन में सदन के उपनेता बनाए गए हैं मुख्तार अब्बास नकवी। और बात करें राज्यसभा के सदन के नेता का, ये तो उपनेता हैं और ये नेता का उसी में, तो ये बनाए गए हैं श्री पीयूष गोयल। और राज्यसभा में सभापति श्री एम वेंकैया नायडू हैं और राज्यसभा में उपसभापति श्री हरिवंश नारायण सिंह हैं। सभापति वैसे उपराष्ट्रपति ही होते हैं जो कि वर्तमान में श्री एम वेंकैया नायडू हैं और उपसभापति अभी वर्तमान में श्री हरिवंश नारायण सिंह हैं। चलिए ये हो गया। नासिर कमल ये कौन है, न्यूज में रहे हैं, तो ये bureau of civil aviation security का महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं हाल ही में। शेर बहादुर देउबा ये नेपाल के नए प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ लिया है। नेपाल की राजधानी काठमांडू, राष्ट्रपति विद्या देवी सिंह भंडारी। जब सिंह कंफ्यूजन है मुझे, विद्या देवी भंडारी याद रखेंगे, सिंह में कंफ्यूजन में हुआ है कि नहीं। चलिए तो ये हो गया इतना। अगला है, हाल ही में बांग्लादेश के प्रसिद्ध लोक गायक का निधन हो गया है, उनका नाम क्या है? तो यह है फकीर आलमगीर। दस का बीच, ठीक है। तो प्रसिद्ध लोक गायक हैं बांग्लादेश के, उनका नाम फकीर आलमगीर है। वे 16 वर्ष की उम्र में ही संगीत कैरियर शुरू कर दिए थे और बांग्लादेश विद्रोह जो उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था उस दौरान ये अपना महत्वपूर्ण योगदान उसमें निभाए थे। बांग्लादेश का राजधानी ढाका है, प्रधानमंत्री शेख हसीना है, प्रेसिडेंट अब्दुल हामिद हैं। बाकी ऑप्शन देखिए, भागीरथी अम्मा वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान से ये अभी हुआ उसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए यहाँ है, सबसे उम्रदराज छात्रा का निधन हो गया है। वही भारत का सबसे उम्रदराज छात्रा वो है भागीरथी अम्मा। इनका 107 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। ये इनके बारे में इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि ये 9 साल की जब थी उस समय तृतीय क्लास में अपनी पढ़ाई को छोड़ दिया था इन्होंने किसी कारणवश। और जब ये 105 वर्ष की हुई तो देखिए पुनः इनको ऐसा महसूस हुआ कि मुझे पढ़ाई करनी चाहिए थी और ये पुनः 105 वर्ष की उम्र में पढ़ाई फिर से शुरू किए और चौथी क्लास जो है उन्होंने पास भी किया और अब ये 107वें वर्ष में वो उनका निधन हो गया। इनको भारत सरकार द्वारा नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया है। सतीश कालसेकर ये कौन है? इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। सतीश कालसेकर ये जाने माने मराठी कवि और साहित्यकार थे, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। सिक्किल आर भास्करन ये प्रसिद्ध कर्नाटक शास्त्रीय वायलिन वादक थे, इनका भी हाल ही में निधन हो गया। अगला है, अब चलिए यहाँ से कुछ क्वेश्चन, दस क्वेश्चन हम लोग एमसीक्यू में किए, कुछ क्वेश्चंस हम लोग वन लाइनर फॉर्म ये एक्स्ट्रा फैक्ट में ही करते हैं। और सबसे बड़ी बात कि मैं कल के न्यूज में मैं दस ही क्वेश्चन मुझे अच्छे मिले थे जो आप लोग के लिए लाया था। अब यहाँ से एक दो क्वेश्चन मैं पिछले क्लास में जो कि पढ़ा चुका हूँ उसी को मैं फिर से लाया हूँ, जो कि आज मैं पढ़ा रहा हूँ ये दोबारा से, ये हो सकता है आपको अन्य पोर्टल और चैनल्स पर कल और परसों तक भी नया नया बन के आएगा। <laughs> तो मैं इसके लिए घमंड नहीं कर रहा हूँ, मैं इसके लिए आप लोग को ये बताना चाहता हूँ कि आप लोग के लिए काफ़ी मेहनत करना पड़ता है, कहाँ कहाँ से कितने चैनल्स, वेबसाइट्स, न्यूज़पेपर्स खंगालना पड़ता है, जिससे कि जो tar education का द एजुकेशनल हब इस सबसे आगे, इससे बाहर कुछ नहीं, जो हेडिंग है करंट अफेयर्स का, वो हम लोग सार्थक सिद्ध हो, ये ऐसा इसलिए इतना मेहनत करते हैं कि हाँ सच में सबसे पहला पहले जो है हम लोग के पोर्टल पर, चैनल पर वो न्यूज आवे, वेबसाइट पर आवे। हम लोग लेट से कोशिश करते हैं कि एक दो दिन लेट न्यूज कोई भी हम लोग से ना आए, जो भी आए अपडेटेड पर डे आवे, ये हम लोग इतना मेहनत करते हैं। चलिए, तो ये सब रिपीटेड क्वेश्चन है, एक दो क्वेश्चन है, कल मैं करा चुका हूँ, परसों भी। देखिए, टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत की तरफ से कौन सबसे पहली पदक जीतने वाली खिलाड़ी बन गई हैं? इस बात को तो मैंने ऊपर में भी हम लोग ने चर्चा किया ही, जस्ट याद ही है आप लोग को। तो इस बार जो टोक्यो ओलंपिक जापान के टोक्यो में जारी है, इसमें सबसे पहला पदक भारत की तरफ से मीराबाई चानू ने भारोत्तोलन में रजत पदक के रूप में हासिल किया है। आईओसी के बारे में हम लोग देख चुके हैं। अगला है, हाल ही में किसने नॉर्मन बोरलॉग राष्ट्रीय पुरस्कार 2020 जीता है? काजल चक्रवर्ती ने। ये प्रश्न आपको हो सकता है नया बन के आज और कल तक परसों तक आप लोग को कहीं कहीं मिलेगा, जबकि मैंने ये पिछले क्लास में ही करा चुका है। और पिछले क्लास में अगर कल कराया हूँ तो वेबसाइट पर समझ लीजिए परसों ही आ गया होगा, क्योंकि वेबसाइट पर जिस दिन करंट अफेयर आता है उसी को सुबह में नेक्स्ट डे क्लास में वो चैनल पर यूट्यूब पर आता है। तो इतना फास्ट, इतना आगे tar education आप लोग का चल रहा है। आप लोग के लिए बस आप लोग का सहयोग चाहिए, आप लोग का कृपा रहे कि क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अन्य लोगों को बताएं, क्योंकि ज़्यादा लोग को अभी ऑनलाइन पोर्टल पर ये मालूम ही नहीं है कि यहाँ पर वो पहुँच सकें। तो ये आप लोग का से थोड़ा tar education की तरफ से मैं अपेक्षा करता हूँ कि इतना मेहनत तो आप लोग कर ही देंगे। तो ये नॉर्मन बोरलॉग राष्ट्रीय पुरस्कार 2020 ये काजल चक्रवर्ती को मिला है और ये आईसीएआर अर्थात Indian Council of Agriculture Research में प्रधान वैज्ञानिक हैं। कोची में ये इंस्टीट्यूट है, Central Marine Fisheries Research Institute, इसके अंतर्गत उसी में प्रधान वैज्ञानिक हैं और कृषि अनुसंधान में इनके द्वारा उत्कृष्टता के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। चलिए, आईसीएआर का स्थापना 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस में, हेडक्वार्टर दिल्ली है, डायरेक्टर इसके त्रिलोचन मोहपात्रा हैं। चलिए अगला है, हाल ही में जारी पुस्तक an ordinary life portrait of an Indian generation किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये भी क्वेश्चन मैं पहले ही करा चुका हूँ, आज रिपीट करके लाया हूँ क्योंकि मेन क्वेश्चंस में आज क्वेश्चन कम पड़ गए थे तो मैं रिपीट कर दिया हूँ, ये मैं पहले ही करा चुका हूँ। तो ये पुस्तक लिखा है अशोक लवासा ने, नाम आपको याद ही होगा, ये पूर्व चुनाव आयुक्त रह चुके हैं। और इस पुस्तक में वे अपने पिता उदय सिंह और उनके जनरेशन के समय भारत में जीवन जीने के तरीके का अनुभव साझा किया है। चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे देखते हैं। गोल्डन राइस का व्यावसायिक उत्पादन को मंजूरी देने वाला कौन विश्व का पहला देश बन गया है? तो ये इसका जवाब हम लोग हमको याद है, ऊपर आज भी हम लोग चर्चा ऊपर में किए हैं और ये कल परसों क्लास में भी कराए हैं, वेबसाइट पर भी आ गया है हम लोग का tar education पे। तो इसका जवाब उम्मीद करता हूँ आप लोग को याद जरूर होगा, कुछ लोग भूल गए होंगे तो पुनः क्लास या जैसे भी हो आंसर इसका कमेंट बॉक्स में जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज का क्लास आपको परीक्षा उपयोगी लगी होंगी। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा अन्य दोस्तों, ग्रुप्स, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर करके tar education का सहयोग कर दें, क्योंकि आपके सहयोग से ही आगे कुछ हो सकता है।
और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें, और चैनल को आप पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपका दिल से बहुत बहुत आभार, और बेल आइकन भी साथ में दबा दें जिससे आगे आने वाले सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स और अन्य क्लास के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो ये रहा आज का क्लास, मिलते हैं अगले किसी इंपॉर्टेंट क्लास में। तब तक के लिए good bye, all the best.